हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Agriverse Education पे। तो दोस्तों, जो आज की वीडियो है ये PART-II है हमारे प्रीवियस लेक्चर की, जो थी Agriculture current affairs of 2020। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पिछले साल के इम्पोर्टेंट Agriculture current affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा रेलेवेंट है। और दोस्तों, आप सभी से मेरी एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी ये सीरीज़ पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। सारे ही क्वेश्चंस एमसीक्यू के फॉर्म में रहने वाले हैं जो हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अवेलेबल होंगे। अगर आपको क्वेश्चंस के आंसर आते हैं तो क्वेश्चंस को हमारे comment सेक्शन में ज़रूर अटेम्प्ट कीजिएगा। तो शुरुआत करते हैं current affairs की। Kisan Sabha app has developed by which centre of council of scientific and industrial research? जो सी एस आई आर है, इसके किस इंस्टीट्यूट ने किसान सभा ऐप को डेवलप किया है? तो आपके ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। तो इसका सही आंसर है C S I R C R R I, यानी कि सेंट्रल रोड research इंस्टीट्यूट। इन्होंने इस एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है। इसके अंदर जो Agriculture से रिलेटेड उसके ट्रांसपोर्टेशन, सप्लाई चेन और उसकी मार्केटिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी गई है। तो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, 2020 विश्व खाद्य पुरस्कार यानी कि वर्ल्ड फूड प्राइज़ के विजेता कौन है? तो ऑप्शन है रतनलाल, एन के सिंह, वेंकटेश गिरधर या जे के ठाकुर। तो इसका आंसर जो है वो है रतनलाल। तो रतनलाल जी हैं, इनको मिल रखा है वर्ल्ड फूड प्राइज फॉर 2020। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, how many amount has allocated to state government for the year 2020 to 21 for implementing per drop more crop component of P M K S Y scheme. तो ऑप्शन यहाँ पर हैं 10,000 करोड़, five hundred, five thousand crore, 4,000 crore या 2,000 करोड़। तो इसका सही आंसर है 4,000 करोड़। जो per drop more crop scheme है ये एक कंपोनेंट है ऑफ पी एम के एस वाई यानी कि प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इसका एक कंपोनेंट है पर ड्रॉप मोर क्रॉप। और इसके कुछ और भी, अ, कंपोनेंट्स हैं जैसे accelerated irrigation benefit programme, P M K S Y हर खेत को पानी, P M K S Y per drop more crop और P M K S Y watershed development. तो ये कुछ, अ, इसके कंपोनेंट्स हैं, उन्हीं में से एक कंपोनेंट ये भी है। पी एम के एस वाई की बात करें तो पी एम के एस वाई को लॉन्च किया गया था 2015 को, जिसमें सेंटर और स्टेट का कंट्रीब्यूशन रहता है seventy five is to twenty five. और अगर हिली रीजन की बात करी जाए तो जो ये कंट्रीब्यूशन है वो हो जाता है नाइन्टी इज टू टेन। देखो, पर ड्रॉप मोर क्रॉप की बात हो रही है तो रिसेंटली जो पूसा इंस्टीट्यूट है इन्होंने डेवलप किया है पूसा हाइड्रोजेल, और ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव माना जा रहा है for implementing more crop per drop. तो जो ये पूसा हाइड्रोजेल है इसकी खास बात ये बताई जा रही है, अगर इसको यूज़ किया जाएगा इन प्लांट राइजोस्फीयर में तो ये क्या करेगा, जितना इसका ड्राई वेट होगा उससे 350 टाइम्स ये वाटर को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। इसके अंदर एक, अ, स्पेशल टाइप का पॉलीमर होता है, एक cellulose based high water absorbing polymer इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जो क्या करता है, वाटर को एब्जॉर्ब करता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
Which state has ranked last in the state food safety index for 2019-20 released by FSSAI? तो ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, गोवा, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश। इसका सही आंसर है गोवा। गोवा जो है ये आ, सबसे लास्ट आया था in rank of state food safety index for 2019 to 20। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The researcher of Central Marine Fisheries Research Institute, इन्होंने एक rare variety of band tail scorpion fish को फाउंड किया है in the Gulf of Mannar. तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जो C M F R I यानी कि Central Marine Fisheries Research Institute है, ये कहाँ से सिचुएटेड है? आंसर है कोची। तो यहाँ हमने इंक्लूड भी किया है Central Marine Fisheries Research Institute Kochi Kerala. अब न्यूज़ में क्या है कि जो ये बैंड टेल स्कॉर्पियन फिश है ये एक रेयर मराइन स्पीसीज है। तो इसमें इसकी खास बात यह है कि एक में एक वेनमस स्पाइन होता है इसकी बॉडी में और इसके पास एक एबिलिटी होती है ऑफ चेंजिंग कलर्स। तो ये का बहुत ही ज़्यादा रेयर है और इसको फाउंड किया गया था इन गल्फ ऑफ मनार में। अब यहाँ फ़िश की बात हो रही है तो फ़िश से रिलेटेड कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं, उनको हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो यहाँ हमने इंस्टीट्यूट्स इंक्लूड किए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसमें है सात इंस्टीट्यूट्स। पहला है Central Institute of Fresh Water Aquaculture. देखो मैंने यहाँ जो की वर्ड्स हैं उनको मैंने हाईलाइट किया है, जैसे यहाँ मैंने फ्रेश वाटर को किया है, दूसरे में ब्रैकिश वाटर। तो इन की वर्ड्स को लेके चलना, इसके अनुसार ही आप इस इंस्टीट्यूट्स को याद कर पाएंगे। पहला है Central Institute of Fresh Water Aquaculture, answer है भुवनेश्वर। दूसरा है Central Institute Brackish Water Aquaculture, fresh water का सिचुएटेड है भुवनेश्वर में और ब्रैकिश वाटर का सिचुएटेड है चेन्नई में। अगला ICAR का इंस्टीट्यूट है Directorate of Cold Water Fisheries Research, इसमें आ गया कोल्ड वाटर, तो कीवर्ड को लेकर ही चलना, कोल्ड वाटर ये सिचुएटेड है भीमताल उत्तराखंड में। अगला है Central Institute of Fisheries Technology, तो इसमें फिशरीज टेक्नोलॉजी आ गई, तो ये है कहाँ, कोचीन में। अगला है Fisheries Education, Central Institute on Fisheries Education situated है मुंबई में। अब लास्ट के दो हैं, एक है इनलैंड फिशरीज research institute और Marine Fisheries Research Institute. Inland Fisheries situated है बैरकपुर में और Marine Fisheries Research Institute Kochi में। तो आप इन कीवर्ड्स को लेके इन इंस्टीट्यूट्स को याद कर सकते हैं। अगली न्यूज़ पे आते हैं। Which organization estimated that the average global temperature would rise by 1.5 degree Celsius in the next 5 years? तो ये बताना है कि कौन से ऑर्गेनाइजेशन ने ये एस्टिमेट किया है कि आने वाले पाँच साल में जो वर्ल्ड का एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर होगा वह 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से राइज करेगा।
तो इसका आंसर है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which institution has launched a 5000 crore scheme for computerization of primary agricultural credit societies, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं पैक्स। देखो आपने इसके बारे में अपने कोर्स में भी पढ़ा होगा, एक एग्रीकल्चर फाइनेंस का कोर्स होगा, उसमें आपने ये सुना होगा primary agricultural credit society PACS. तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि किस संस्था ने पैक्स के लिए फाइव थाउजेंड करोड़ रुपए की योजना शुरू की है। आपके ऑप्शन है आरबीआई, NABARD, सेबी या वर्ल्ड बैंक। तो इसका जो सही आंसर है वो है NABARD. तो NABARD ने फाइव थाउजेंड करोड़ रुपए सैंक्शन कर रखे हैं। अब देख लेते हैं पैक्स के बारे में। देखो जो पैक्स है वो एक कोऑपरेटिव क्रेडिट ऑर्गेनाइजेशन उसका एक पार्ट है। जैसे अगर हम बात करें कोऑपरेटिव क्रेडिट ऑर्गेनाइजेशन, दो तरीके से इसको हम देख सकते हैं। दो सिस्टम्स होते हैं, एक होता है थ्री टायर सिस्टम और दूसरा होता है two tier system. Three tier system में जो हमारे शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म्स लोन आते हैं और टू टायर सिस्टम में लॉन्ग टर्म्स लोन्स। और जो हमने पैक्स की बात करी थी ये आता है एट विलेज लेवल। देखिए तीन चीज़ें हैं, एक है state cooperative banks, district cooperative central banks, फिर आता है लास्ट में पैक्स। तो इसको आप समझ लीजिए जो थ्री टायर सिस्टम है जिसमें शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म लोन्स होते हैं। स्टेट लेवल में एससीबी, डिस्ट्रिक्ट लेवल में डीसीसीबी और विलेज लेवल में आता है हमारा पैक्स। तो इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। चलिए अगली न्यूज़ पे आते हैं। Zoram mega food park has been launched in which state? Options हैं मेघालय, नागालैंड, सिक्किम या मिजोरम। देखो क्वेश्चन में आपको वैसे ही पता चल गया होगा जोरम मेगा फूड पार्क, तो इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? मिजोरम। अब मैं बता देता हूँ मेगा फूड पार्क होता क्या है। देखो मेगा फूड पार्क एक जैसे पार्क नाम से पता चल रहा है, ये पार्क नहीं होता, ये एक चैन है या एक ग्रुप है, जैसे फार्मर ग्रुप है या कोई एनजीओ है या सेल्फ हेल्प ग्रुप है। तो इसमें क्या होगा, यहाँ कुछ कलेक्शन सेंटर्स बने होंगे जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं सीसी। फार्मर से, चलिए मैं ऐसे करके नहीं थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। इसमें क्या होगा, जो फार्मर होंगे इनसे लिया जाएगा प्रोड्यूस, फिर कलेक्शन सेंटर में इसको कलेक्ट किया जाएगा, उसके बाद इनकी प्रोसेसिंग की जाएगी इन प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर्स में। इसके बाद इसको भेजा जाएगा सेंटर प्रोसेसिंग सेंटर में, सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर। जो ये सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर है यही सबसे मेजर पार्ट है मेगा फूड पार्क का। तो यहाँ इसकी प्रोसेसिंग करने के बाद इसको भेजा जाएगा ट्रांसपोर्टेशन या इसका जो भी करना होगा प्रोसेसिंग के बाद वो उसके बाद किया जाए, तो इसी को बोला जाता है मेगा फूड पार्क। अगली न्यूज़ पे आते हैं। Which state environment department has decided to introduce ambulance for treatment of sick trees.
देखिए, जो बीमार पेड़ हैं इनके उपचार के लिए एक एम्बुलेंस शुरू करने जा रही है एक राज्य, तो आपको बताना है वो राज्य कौन सा है। ऑप्शन है चंडीगढ़, पांडुचेरी, दिल्ली या गुजरात। इसका सही आंसर है चंडीगढ़। अगली न्यूज़ पे आते हैं कि which state government has approved Mukhyamantri Ghar Ghar ration Yojana. आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश, गुजरात, दिल्ली या महाराष्ट्र। तो इसका सही आंसर है दिल्ली। देखो, लॉकडाउन के टाइम में 21 जुलाई के दिन इस स्कीम को अनाउंस किया गया था by chief minister of Delhi Arvind Kejriwal, और इसका नाम रखा गया था मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना। तो इसके अंदर क्या किया जाएगा, जो राशन है उसको डिलीवर किया जाएगा to the families, to their door steps. और जैसे वीट की बात करें, वीट अगर हम देखें तो राशन डिपो में हमको वीट जो है वो वीट ओरिजिनल फॉर्म में हमको मिलता है, पर इस मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना के तहत वीट की जगह यहाँ पर वीट फ्लोर को पहुँचाया जाएगा to the families on their door steps. चलिए अगली न्यूज़ पे आते हैं। Which bank has launch e Kisan Dhan app for farmers in India. आपने इसके बारे में सुना होगा, काफ़ी न्यूज़ में था ये। आपको मैं ऑप्शन दे देता हूँ। पहला है UCO bank, H D F C bank, I C I C I bank या I D B I bank. तो देखो इसका सही आंसर है H D F C bank. तो एच डी एफ सी बैंक ने ई किसान धन को लॉन्च किया गया था in all over India. E Kisan Dhan के अंदर आ, ये क्या करेगा, वैल्यू एडेड सर्विस जैसे कि mandi price, latest farming news, weather forecast और सीड वैरायटी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया जाएगा ई किसान धन के अंदर। और इसके साथ साथ इसके अंदर बैंकिंग सर्विस भी प्रोवाइड करी गई हैं, जैसे प्रोक्योरिंग लोन या ओपनिंग ऑफ बैंक अकाउंट्स या कोई इंश्योरेंस अवेल करना है, तो ये सारे फैसिलिटी प्रोवाइड करी जाएंगी इस ऐप के अंदर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। इनिशिएटिव सबुजा उड़ीसा, इसका नाम है सबुजा उड़ीसा। ये लॉन्च किया जाए गया था उड़ीसा स्टेट के अंदर। तो ये जो स्कीम है ये किससे रिलेटेड है? ऑप्शन है to increase green cover, to increase financial inclusion, to increase road cover या स्वास्थ्य कवर को बढ़ाना। तो इसका जो सही आंसर है to increase green cover. Sabuja Odisha is related to to increase green cover in the state of Odisha. चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state government launch first of its kind scheme Balram to provide agricultural credit of one thousand crore to landless farmers facing hardship during COVID nineteen. Covid nineteen के दौरान uh, जो भूमिहीन किसान हैं जिनको कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, उनको एक हज़ार करोड़ रुपए का कृषि ऋण प्रदान करने की ये योजना है बलराम। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि कौन से राज्य ने इसको शुरू किया है? तो जो इसका सही आंसर है वो है उड़ीसा। देखो उड़ीसा के बारे में मैंने पहले भी बताया, सबूजा उड़ीसा, ये भी रिलेटेड है उड़ीसा से, और जो ये बलराम स्कीम है ये भी रिलेटेड है उड़ीसा से। इसके अंदर क्रॉप लोन प्रोवाइड किया जाएगा टू द लैंडलेस फार्मर।
इस स्कीम को National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं NABARD, इसके कोलेब्रेशन के साथ इसको शुरू किया गया है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state celebrate Rythu Dinotsavam, जिसको फार्मर्स डे कहा जाता है, to mark the seventy one birth anniversary of Y S Rajasekhar Reddy. तो आ, कौन से स्टेट ने ऋतु दिनोत्सवम, जिसको फार्मर डे कहा जाता है, को सेलिब्रेट किया on the birth anniversary of Y S Rajasekhar Reddy? तो इसका जो सही आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। आपको पता भी होगा जो वाई एस राजशेखर रेड्डी हैं ये पूर्व सीएम रह चुके हैं आंध्र प्रदेश के, और करेंट टाइम में इनके जो सन है जगमोहन रेड्डी जी, वो अभी प्रेजेंट टाइम में सीएम है ऑफ आंध्र प्रदेश। तो 8 जुलाई को ऋतु दिनोत्सवम यानी कि फार्मर्स डे सेलिब्रेट किया जाता है on the birth anniversary of Rajasekhar Reddy, जो कि चौदहवें सीएम थे आंध्र प्रदेश के। आंध्र प्रदेश की बात करी जाए, जो उसके सीएम हैं जगमोहन रेड्डी जी, ये फार्मर के वेलफेयर के लिए बहुत सारे स्कीम्स चला रहे हैं। लास्ट ईयर की बात करी जाए तो इन्होंने इंश्योरेंस फ्री यानी कि फ्री क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम चलाई गई थी, और इसके साथ साथ यहाँ एक स्कीम चलाई जाती है वाई एस आर ऋतु भरोसा। ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहती है। इसके अंदर जो फार्मर फैमिली है इसको फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर ईयर के हिसाब से। देखो जो पीएम किसान बेनिफिशियरी हैं उनको पीएम किसान की फाइनेंशियल असिस्टेंस के साथ साथ जो ये तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये हैं ये भी दिए जाते हैं ऋतु भरोसा स्कीम के अंदर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which state launch the week long campaign pure for sure from 8 July to 14 July 2020 to ensure the purity of milk and dairy products? Option है जम्मू एंड कश्मीर, बिहार, राजस्थान या गुजरात। इसका सही आंसर है राजस्थान। राजस्थान में एक कैंपेन चलाया गया था प्योर फॉर श्योर। इसके अंदर जो मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट की प्योरिटी है तो इसको लेकर ये कैंपेन चलाया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। India partnered with which country co hosted the on the road to the international year of fruit and vegetable 2021? इसका आंसर है चिले। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। A five day sub tropical fruit expo 2020 at the centre of sub tropical fruit was organised at which state? तो ऑप्शन है महाराष्ट्र, हरियाणा, यूपी, हिमाचल प्रदेश। और इसका सही आंसर है हरियाणा। हरियाणा में ये सब ट्रॉपिकल फ्रूट एक्सपो 2020 इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Union Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Shri Narendra Singh Tomar inaugurated the world class state of art honey testing laboratory in which state? Option है गुजरात, बिहार, यूपी या हरियाणा। तो इसका जो सही आंसर है वो है गुजरात। तो गुजरात में Union Ministry of Agriculture and Farmer Welfare, इन्होंने इनॉग्रेट किया world class state of art honey testing laboratory और लोकेशन है इसकी आनंद गुजरात में। देखो जो ये लेबोरेटरी है इसको एस्टेब्लिश किया गया है एनडीडीबी यानी कि National Dairy Development Board with the support of National Bee Board NBB। इस लेबोरेटरी के अंदर क्या किया जाएगा, जो Food Safety and Standard Authority of India है तो इन्होंने कुछ नए स्टैंडर्ड्स निकाले हैं हनी बी, बी वैक्स और रॉयल जेली के। तो इसी को लेकर जो लेबोरेटरी है ये खोली गई है। तो इन लेबोरेटरी में जो हनी की प्योरिटी है उसको इंश्योर किया जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The Cotton Corporation of India will set up its own warehouse in which country to boost cotton export. Option है Indonesia, Djibouti, Japan and Vietnam. तो इसका जो सही आंसर है वो है वियतनाम। तो वियतनाम में कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया अपना एक नया वेयर हाउस खोलने जा रहा है to boost the cotton export to the neighbouring country like Vietnam and Bangladesh. और इसके साथ ही इंडिया ने एमओयू भी साइन किया है with Bangladesh to export 1.5 to 2 million bales of cotton. देखो मैं बता देता हूँ, जो एक कॉटन है इसका जो एक बेल्स होता है उसका वेट होता है लगभग 170 केजी, 170 केजी का एक बेल्स होता है। और इस साल की बात करें तो सी आई आई यानी कि कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया, इन्होंने एस्टिमेट किया है 356 lakh bales production in this year. और साथ में एक्सपोर्ट की बात करी जाए तो 60 लाख बेल्स ये प्रेडिक्ट किया है कि इतना एक्सपोर्ट रहेगा इस साल का। और पिछले साल की बात करी जाए तो पिछले साल था ये 50 लाख बेल्स। देखो कॉटन की बात तो हमने कर ली, तो कॉटन से रिलेटेड कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जैसे C I C R, C I R C O T या सी टी आर एल। अब देख लेते हैं, इसमें भी मैंने कुछ कीवर्ड्स दे रखे हैं, जैसे सी आई सी आर है Central Institute for Cotton Research, इसमें आ रहा है कॉटन रिसर्च, तो ये कहाँ होगा? नागपुर, महाराष्ट्र। देखो पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, जो ये तीनों इंस्टीट्यूट है ये सिचुएटेड है कहाँ? महाराष्ट्र में, पर महाराष्ट्र में इनकी लोकेशन अलग-अलग है। जैसे कॉटन रिसर्च कहाँ है? नागपुर में। दूसरा है Central Institute for Research on Cotton Technology, इसमें क्या आ गया? टेक्नोलॉजी, कॉटन टेक्नोलॉजी कीवर्ड हो गया, तो ये कहाँ है? मुंबई, महाराष्ट्र में। तीसरा कॉटन टेक्नोलॉजिकल रिसर्च लेबोरेटरी, इसमें क्या आ गया? रिसर्च लेबोरेटरी, तो ये भी कहाँ सिचुएटेड है? मुंबई, महाराष्ट्र में। अगले क्वेश्चन में आते हैं और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें वैरायटी की बात करी जा रही है। Recently agricultural scientist of Chaudhary Charan Singh Haryana Agriculture University have developed a new disease resistant variety of moong. What is the name of this variety? देखो मूंग की नई वैरायटी को डेवलप किया है हिसार की यूनिवर्सिटी ने, तो ऑप्शन यहाँ पर कोई है M H one one four two, M H four two one, Muskan या आशा। तो इसका जो सही आंसर है वो है M H one one four two.
ये एक मूंग की वैरायटी है। अब इसके बारे में अगर हम बात करें तो जो ये वैरायटी है ये सत्तर दिन में, साठ से लेकर सत्तर दिन में क्या हो जाएंगी, मैच्योर हो जाएगी। और इसकी एवरेज यील्ड है twelve to twenty quintals per hectare. और इसकी जो खास बात बताई जा रही है ये डिजीज़ रेसिस्टेंट है, जैसे येलो मोज़ेक वायरस है, लीफ झुर्री, लीफ टॉर्सन या वाइट चुरुनी, ये कुछ डिजीज़ हैं, इसके रेसिस्टेंस है ये M H one one four two variety. चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently C S I R, C S I R का एक इंस्टीट्यूट है C M E R I, central mechanical engineering research institute, इन्होंने वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर ट्री डेवलप किया है। तो आपको ये बताना है ये कौन से प्लेस में किया है। ऑप्शन है करनाल, रांची, लखनऊ या दुर्गापुर। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी दुर्गापुर। अब मैं बता देता हूँ जो ये सोलर ट्री है ये सच में कोई ट्री नहीं है, बस ये है कि इसका जो अरेंजमेंट है जैसा आप देख पा रहे हैं ये रेडियली इसको अरेंज किया गया है बहुत सारे सोलर पैनल्स को। तो इसके अंदर आ, इसकी जो कैपेसिटी होगी बारह हज़ार से चौदह हज़ार unit of clean and green power capacity होगी, इतना ये जनरेट करेगी। इसके अंदर थर्टी फाइव सोलर पैनल्स हैं और इनकी कैपेसिटी है three thirty watt watts peak. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which scheme Haryana government has decided to provide the solar system of 150 watts at seven thousand five hundred rupees with fifteen thousand rupees subsidy. तो हमें इस स्कीम का नाम बताना है। स्कीम का नाम है मनोहर ज्योति योजना। ये हरियाणा की एक स्कीम है। हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, तो इन्हीं के नाम पर ये स्कीम का नाम रखा गया है मनोहर ज्योति योजना। इस स्कीम के अंदर क्या है कि आ, हमको सोलर पैनल प्रोवाइड किए जाएंगे at the cost of seventy five hundred rupees और इसके बाद हमको सब्सिडी देगी सरकार कितना, पंद्रह हज़ार रुपये सब्सिडी। और इसके साथ साथ कुछ इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स भी प्रोवाइड करे जा रहे हैं, जैसे LED bulbs, LED tubelight और ceiling fan, mobile charging point, ये कुछ इसके साथ प्रोवाइड करे जा रहे हैं। अगली न्यूज़ पे आते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सी सी ई ए यानी कि cabinet committee on economic affairs has approved the food ministry proposal on increasing the sugarcane F R P by F R P यानी फेयर एंड रिन्यूमरेटिव प्राइस, और इसको अनाउंस किया जाता है स्पेशली इन शुगर केन। तो इन्होंने ये डिसाइड किया है कि दस रुपये पर क्विंटल इसकी एफ आर पी बढ़ाई जाएगी। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जो शुगर केन है इसका एफ आर पी कितना था दो हज़ार बीस इक्कीस में। ऑप्शन है two seventy five, two sixty five, two eighty five या टू एट्टी नाइन पर क्विंटल। तो इसका सही आंसर है टू एटी फाइव पर क्विंटल। अभी यहाँ एक ये आया था सी सी ई ए, तो इसका जो फुल फॉर्म है cabinet committee on economic affair, तो यही अनाउंस करती है M S P for various crops. M S P के बारे में बात करें, एम एस पी को रिकमेंड और कैलकुलेट किया जाता है सी ए सी पी।
देखो यहाँ ऊपर के क्या था ये सी सी ई ए और ये क्या है C A C P. C A C P यानी commission on commission of agricultural cost and price. ये क्या करती है? रिकमेंड करती है गवर्नमेंट को। और डिसाइड कौन करती है? C C E A. M S P को डिसाइड करती है सी सी ई ए, जिसकी फुल फॉर्म मैंने ऊपर यहाँ मेंशन कर रखी है। शुगर केन के केस में एफ आर पी यूज़ किया जाता है, नॉट एम एस पी, और इसको डिटरमाइन किया जाता है under sugar cane control order 1966। देखो एक चीज़ और, जो major sugar cane producing state हैं जैसे उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, ये अपना शुगर केन प्राइस खुद फिक्स करते हैं और इसको ये बोलते हैं क्या, state advisory prices S A P. और ये एफ आर पी से अधिकतर ज़्यादा ही रहता है। एक तो एफ आर पी है और एक ये S A P, state advisory prices. अगली न्यूज़ पे आते हैं कि इस साल खरीफ क्रॉप्ड एरिया 2020-21 का इंक्रीज हुआ है बाई 6.32%। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इस साल का खरीफ क्रॉप्ड एरिया कितना था। ऑप्शन है 39.6 मिलियन हेक्टेयर, 13.6 मिलियन हेक्टेयर, 19.5 मिलियन हेक्टेयर या 110 मिलियन हेक्टेयर। तो आंसर भी इसका यही है 110 मिलियन हेक्टेयर। पिछले साल की बात करें तो ये था 103 मिलियन हेक्टेयर और इस साल ये काफ़ी इंक्रीज़ हो गया है और ये पहुंच चुका है 110 मिलियन हेक्टेयर में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, recently which state government have decided to give benefit of KCC of 1 lakh rupee loan to fish farmers. तो ये कौन सी स्टेट ने शुरू किया है? तो आपके ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, यूपी या केरला। उसका सही आंसर क्या है? केरला। अब यहाँ मैंने किसान क्रेडिट कार्ड की बात करी है तो उसके बारे में मैं बता देता हूँ थोड़ा, क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम कब शुरू करी गई थी। आंसर है इसका क्या, अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानबे। और इसके साथ साथ किसान क्रेडिट कार्ड का मॉडल प्रिपेयर किया था NABARD ने on the recommendation of R V Gupta committee. इसको भी आप स्टाक मार्क कर लीजिए, आर वी गुप्ता कमेटी ने रिकमेंड किया था किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम। इसके अंदर की बात कर लें तो केसीसी के अंदर लोन प्रोवाइड किया जाता है at the interest of 9%, पर गवर्नमेंट इसमें क्या करती है, 2% सब्सिडी प्रोवाइड करती है। तो इस वजह से जो फार्मर है उसको 7% लोन प्रोवाइड करना पड़ता है। इसके अंदर एक और प्रोविज़न है, अगर जो फार्मर है ये पूरी मनी एक साल के अंदर अगर इसको रीपे कर देता है तो उसको 3% मोर डिस्काउंट दिया जाएगा। तो इस केस में फार्मर को सिर्फ 4% इंटरेस्ट पे लोन पे करना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, government of India expect India sugar export will rise by 50% in September month. ये 2020 की बात हो रही है, सितंबर 2020 में शुगर एक्सपोर्ट के इंक्रीज होने की आशंका थी 50%। तो आ, इसमें क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि शुगर का एक्सपोर्ट कितना हुआ था। ऑप्शन है 4.5 मिलियन टन्स, 5.7, 6.0 या 4.9 मिलियन टन्स। तो इसका जो सही उत्तर है वो है 5.7 मिलियन टन्स।
5.7 मिलियन टन्स। और ये अब तक का रिकॉर्ड माना जा रहा है क्योंकि ये 50 परसेंट हाई है। तो इसका ये रीज़न बताया जा रहा है कि जो इंडिया है, इन्होंने एक्सपोर्ट सब्सिडी को अप्रूव किया है अराउंड 10,448 पर टन। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जो अगस्त की रेनफॉल थी, अगस्त 2020 की, ये अब तक की सबसे हाईएस्ट रेनफॉल माना गया था। और इससे पहले अगर देखें तो 1926 में हाईएस्ट एवरेज रेनफॉल हुई थी इन अ मंथ। और इस बार का जो रेनफॉल था वो 27 परसेंट मोर रेनफॉल था। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि I M D I M D के डाटा के अनुसार जो अगस्त का रेनफॉल था वो कितना था? तो इसका सही आंसर है 32.7 सेंटीमीटर। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently white grub infestation in sugarcane crop of about 3000 acre land occurs in Pune Maharashtra. तो क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि वाइट ग्रब का साइंटिफिक नेम क्या है? वाइट ग्रब का साइंटिफिक नेम होता है होलोट्रेकिया सेराटा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Recently horticulture department of Nilgiri district distribute seed ball to farmers. In seed ball which type of fertilizer material is used? तो क्वेश्चन यही है कि सीड बॉल में किस प्रकार की उर्वरक सामग्री का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन है chemical, B organic manure, C biofertilizer या D both B and C. तो इसका सही आंसर है बोथ बी एंड सी। जो सीड बॉल होता है इसमें ऑर्गेनिक मैन्योर के साथ साथ बायो फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल भी किया जाता है। अब सीड बॉल के बारे में जान लेता है। जो जो सीड बॉल है ये एक इंडिजिनस टेक्निक है और इस टेक्निक को रिडिस्कवर किया था जापानीज नेचुरल फार्मिंग पाइनियर जिनका नाम था मासानोबू फुकुओका। इनको फादर ऑफ नेचुरल फार्मिंग भी कहा जाता है। देखो सीड बॉल के अंदर क्या क्या होता है, इसमें सीड को रैप किया जाता है in a mixture of clay, compost and then dried. और इसमें बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं, उसको भी इसमें ऐड किया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गधा, गधे की एक नस्ल है, दुनिया का सबसे महंगा दूध जिसका प्राइस बताया जा रहा है सात हज़ार रुपये पर लीटर की कीमत से बिक रहा है। तो आपको बताना है कि ये जो डंकी है इसकी कौन सी ब्रीड है। ऑप्शन है कियांग, इंडियन वाइल्ड एस, हलारी या कच्ची। तो इसका जो सही आंसर है वो है हलारी। देखो और जो ऑप्शंस हैं ये सभी के सभी डंकी जो गधा है इसकी ब्रीड्स हैं। एक research इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है national research centre on equines, ये सिचुएटेड है कहाँ, हरियाणा में। तो इन्होंने एक प्रोजेक्ट भी शुरू कर दिया है डंकी मिल्क को लेकर। तो एक डेयरी खोलने जा रहे हैं इन हरियाणा के एक जगह है हिसार, वहाँ डंकी का जो मिल्क डेयरी है इसको शुरू करने का इन्होंने प्लान बना रखा है। गधे की दूध की बात करें तो एनिशियंट इजिप्ट में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता था। देखो इस मिल्क की एक खासियत बताई जाती थी कि ये जो मिल्क है इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे anti ageing property, antioxidant, और इसमें कुछ रिजनरेटिंग कंपाउंड्स पाए जाते थे जो कि डोंकी के मिल्क को काफ़ी ज़्यादा प्रीसियस बनाते हैं। और प्राइस आप देख ही रहे हो सात हज़ार रुपये पर लीटर। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following minister inaugurates twenty two bamboo clusters in nine states and also released a logo for national bamboo mission. देखो इसका जो आंसर है वो है नरेंद्र सिंह तोमर। तो नरेंद्र सिंह तोमर जी ने जो 22 बम्बू क्लस्टर हैं इनको नौ डिस्ट्रिक्ट में लॉन्च किया है इन मंथ ऑफ सितंबर, और इसके साथ साथ एक लोगो भी रिलीज़ किया था नेशनल बैम्बू मिशन का। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Prime minister Narendra Modi is set to launch Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana और P M M S Y, और डेट इसमें क्या दे रखी है, टेन सितंबर 2020। दस सितंबर 2020 को नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का शुभारंभ कौन से स्टेट से किया? ऑप्शन है यूपी, बिहार, गुजरात या पंजाब। तो इसका जो सही आंसर है वो है बिहार। तो बिहार में इसको लॉन्च किया गया टेन सितंबर 2020 को। तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना एक फ्लैगशिप स्कीम है जिसमें फोकस किया जाएगा in the sustainable development of fishery sector in India. इसके अंदर जो आउटले रखा गया है वो है twenty thousand fifty crore rupees under Atmanirbhar Bharat package. देखो जो अभी अगर हम करेंट की बात करें तो करेंट में जो फिश का प्रोडक्शन है इंडिया में वो है one thirty seven lakh tons, और इस स्कीम के अंदर ये टारगेट रखा गया है कि 2024 तक इसको 220 लाख टन कर दिया जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which app was launch for livestock for the information like buying and selling of disease free germplasm, nutrition and quality breeding for animals. तो इसके ऑप्शन है ई पशुधन, ई पशुपालक, ई गौशाला या ई गोपाला। तो इसका सही आंसर है ई गोपाला। देखो मैंने पहले एक बताया था ये प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, इसी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस ऐप को भी लॉन्च किया था, ई गोपाला ऐप को। आप हमारे डेली करंट अफेयर्स की सीरीज़ देखते थे तो उसमें भी मैंने इसको अच्छे से डिस्कस किया था ई गोपाला के बारे में। इसके अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाएगी, जैसे लाइव स्टॉक की बाइंग और सेलिंग, क्वालिटी ब्रीडिंग सर्विसेज, और इसमें एक फार्मर को गाइडेंस प्रोवाइड करी जाएगी, जैसे उसके न्यूट्रिशन को लेकर, उसकी हेल्थ को लेकर, या आ, बात करी जाए उसकी कोई डिजीज़ रिलेटेड या उसके ट्रीटमेंट के बारे में कौन-कौन सी हमको मेडिसिन देनी चाहिए, वो सारी इन्फॉर्मेशन इस ऐप के अंदर प्रोवाइड करी गई है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि रिसेंटली कंट्री का पहला किसान रेल चलाया गया बिटवीन विच रूट. पहला ऑप्शन है अनंतापुर टू न्यू दिल्ली, दूसरा है देवलाली टू दानापुर, तीसरा है नागपुर टू धनबाद, तीसरा है झांसी टू हैदराबाद। तो इसका जो सही आंसर है, आपको अगर आता है तो प्लीज़ इसको एक बार अटेम्प्ट कर दीजिए, वीडियो को चाहे पॉज कर लें आप। तो इसका जो सही आंसर है वो है देवलाली टू दानापुर। मैंने एक पोस्ट भी शेयर करी थी अपने Instagram के अकाउंट में, ये India's first rail Kisan rail will run from Maharashtra to Bihar for transportation of seasonal vegetable and fruits.
देखो 7 अगस्त 2020, डेट भी आपको याद रखनी है कि 7 अगस्त 2020 को भारत की पहली किसान रेल चलाई गई between Devlali in Maharashtra and Danapur in Bihar. और इसके बाद अगर बात करें तो इसके बाद एक और किसान रेल चलाई गई थी साउथ इंडिया में। ये इंडिया की दूसरी और साउथ इंडिया की पहली किसान रेल थी जो चलाई गई थी अनंतापुर टू न्यू दिल्ली। इसके साथ साथ गवर्नमेंट ने एक प्लान भी बनाया है क्रॉप स्पेसिफिक किसान रेल को चलाने का, जैसे पोटैटो जैसे पोटैटो किसान रेल, टोमेटो किसान रेल या अनियन स्पेसिफिक किसान रेल, और इसके साथ साथ प्रोटीन किसान रेल जैसे जिसके अंदर मीट का ट्रांसपोर्टेशन किया जाएगा। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Recently which chilli from Assam get GI tag? Options हैं भूत जोलकिया, बी धल्ले खुरसानी, सी ज्वाला चिल्ली या डी गुंडू चिल्ली। देखो ये जितनी भी चिलीज़ यहाँ पर मैंने दे रखी हैं ये सब के सब चिली की वैरायटी हैं। तो आपको इसका आंसर बताना है कि असम की कौन सी चिली है जिसको जीआई टैग मिला था। इसका सही आंसर है धल्ले खुरसानी। तो धल्ले खुरसानी को हाल ही में जीआई टैग मिला था। अब जीआई टैग की बात करें तो जीआई टैग इसको ये कब आया था? Geographical indication of goods registration and protection act 1999, 1999 में ये एक्ट आया था। और ये चालू कब से हुआ था? 15 सितंबर 2003 को। अब इस वैरायटी की बात कर लेते हैं जो ये धल्ले खुरसानी है। ये चेरी साइज रेड चिलीज़ होती हैं और ये काफ़ी ज़्यादा हॉट होती है। जैसे इसका यूज़ मेनली यूज़ किया जाता है पिकल्स एंड पेस्ट में। और इसकी खास बात है जैसे इसमें vitamin A, vitamin E, potassium और ये लो होता है इन सोडियम में। अगर धल्ले खुरसानी की बात करें, 100 ग्राम ऑफ फ्रेश धल्ले खुरसानी है 240 M G of vitamin C, जो कि 5 टाइम्स हायर है ऑरेंज से। ऑरेंज से दो फाइव टाइम्स ज़्यादा इसमें विटामिन सी पाया जाता है। And it is considered one of the world's hottest chilli. अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि वर्ल्ड की सबसे हॉटेस्ट चिली कौन सी है, तो उसका आंसर क्या होना चाहिए? भूत जोलकिया। आपने इसके बारे में सुना होगा, भूत जोलकिया। ये भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में काफ़ी ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है। वैसे ही धल्ले खुरसानी है, ये भी हॉटेस्ट चिली में गिनी जाती है। जो चिलीज़ की हॉटनेस होती है उसको मेज़र किया जाता है स्कोवाइल हीट यूनिट्स में, स्कोवाइल हीट यूनिट्स। और जो ये धल्ले खुरसानी है इसकी लगभग मेज़र कर रखा है इसका 1 लाख से three lakh fifty thousand S H U, यानी कि स्कोवाइल हीट यूनिट, इतनी रेंज में इसकी हॉटनेस है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और इसका जो थर्ड पार्ट होगा वो जल्द ही हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे next time, till then tata bye bye and take care.